साथियों नमस्कार, कैसे हैं आप सब लोग? मजा मा केम छो कसा आहिस। साथियों आजकल एक कॉमन ट्रेंड बन चुका है कि जब भी डिस्प्यूट खड़ा हो, खासकर ब्रीच ऑफ एग्रीमेंट को लेकर, तो लोग थाने जाते हैं और ये कंप्लेंट करते हैं कि साहब हमारे साथ चीटिंग हुआ है। और कई बार ऐसा भी होता है कि कॉन्स्टेंट कम्प्लेंट्स फाइल की जाती है और जब उसका रिजल्ट नहीं आता है तो फिर से एक नई कंप्लेंट जो है फाइल की जाती है। अल्टीमेटली इन कार्रवाइयों का पर्पस क्या होता है कि जो कंसर्न अक्यूज्ड है या आरोपी है उस पर एक प्रेशर माउंट करना कि देख भाई तू गिरफ्तार हो जाएगा, फिर तू जेल जाएगा, फिर तुझसे रिकवरीज होंगी, अल्टीमेटली तू परेशान होगा, तू इससे बेटर कि राजीनामा कर ले। क्योंकि देखो पुलिस दोनों तरफ से खाना चाहती है, मुलजिम से भी और परिवादी से भी। अब बेचारा मुलजिम करे क्या, वो भागता है, फरारी काटता है, पुलिस उसके पीछे भागती है और अल्टीमेटली वो सरेंडर होता है और वो राजीनामे कर लेता है। भाई मैं एक छोटी सी बात कहना चाहता हूँ कि आपने अगर पैसा लिया है और आप रिफ़ंड करना चाहते हो तो आप करो, पर उसका एक तरीका है कि सभ्यता से आपसे बात की जावे, आपसे अबे तबे नहीं की जावे। पर अगर वही व्यक्ति थाने पहुंच गया और आपके जो फंडामेंटल और बेसिक राइट्स हैं उसको अफेक्ट कर रहा है तो फिर राजीनामा किस बात का? भाई जब तू लड़ने की स्थिति में है तो फिर हम भी किसी से कम नहीं है। राजीनामा तब होता है कि जब शांतिप्रिय माहौल में बात हो, जब शांतिप्रिय माहौल नहीं है तो फिर लड़ाइयाँ ही लड़ाइयाँ हैं। तो साथियों उसी कॉन्सिक्वेंटल में एक इंपॉर्टेंट राइट मैं आपको जो है स्पेसिफिक करना चाहता हूँ। अगर आप एक डिफेंस लॉयर हैं या आप एक आरोपी हैं तो ये वीडियो आपके लिए काम का है, और अगर आप परिवादी हैं या एक प्रोसिक्यूशन से हैं तो ये वीडियो तुरंत बंद कर दें, क्योंकि आप अपना और मेरा टाइम जो है ख़राब करोगे। मेरा मकसद है डिफेंस को बचाना, वो बचा के रहूँगा, और डिफेंस के राइट्स को सिक्योर करना मेरा परम कर्तव्य है, क्योंकि डिफेंस को सब जो है परेशान कर रहे हैं और डिफेंस बेचारा जाएगा पर, तो हमें एक साइड लेके चलना पड़ेगा। तो मैंने पहले जो है पैरवी छोड़ी छुटेलियों की और पकड़ लिया मेंस राइट को, अब पैरवी मैं कर रहा हूँ डिफेंस की, कि जो वर्ग कमज़ोर है, जिसके साथ कानून नहीं है, उसकी पैरवी करने का मज़ा अलग ही आता है। तो साथियों टॉपिक काफ़ी इंपॉर्टेंट है आज का, और सेक्शन 420 और 120 बी IPC में एफआईआर कैसे क्वैश हुई ये मैं आज जो है डिस्कस करने वाला हूँ खुल के। एक कॉपी और एक पेन लेके बैठो, जो कुछ बता रहा हूँ उसको नोट करते हुए चलो। अगर आपके मामले के फैक्ट्स मेरे बताए साइटेशन से मैच खाते हैं तो ये साइटेशन आपके काफ़ी काम आने वाला है और काफ़ी हद तक आपके राइट्स को इन्फोर्स करने वाला है। तो घबराने का नहीं है, अपने को लड़ना है और अपन जीतेंगे भी। साथियों मामले के फैक्ट्स क्या है, जैसा आप स्क्रीन पर देख रहे हैं कि जजमेंट जो है ये है honourable supreme court of India का, और जो कंसर्न पक्षकार है वो है सरबजीत कौर, और जो अपोजिट पक्षकार है वो है state of Punjab and others. और जजमेंट है 1 मार्च 2023 का। इसका बेसिक गिस्ट क्या है कि एक एफआईआर है सेक्शन 420, 120 बी और 506 IPC के तहत। और बेसिक पॉइंट क्या रेस किया अक्यूज ने कि a breach of contract does not give rise to criminal prosecution. और कोर्ट ने कहा यस कि अगर ब्रीच ऑफ कॉन्ट्रैक्ट है तो वहाँ पर क्रिमिनल कार्रवाइयाँ गलत हैं, गैरकानूनी हैं, और प्रोसिक्यूशन को यह साबित करना होगा कि at the beginning of the transaction, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, जो कंसर्न अक्यूज्ड है उसकी इंटेंशन फ्रॉडुलेंट है या डिसऑनेस्ट है। अगर नहीं है तो वहाँ पर एफआईआर नहीं चल सकती, FIR is liable to be quashed. Clear हो गया जी? चलें आगे अपन।
अब मामला था क्या इसमें और मामला सुप्रीम कोर्ट क्यों पहुंचा? यहाँ पर जो अपीलांट है इसने सबसे पहले अप्रोच किया ऑनरेबल हाई कोर्ट को कि सर ये एफआईआर है और ये एफआईआर अब्यूज ऑफ प्रोसेस को क्वेश्चन किया जाए, बट हाई कोर्ट ने सेक्शन 482 CrPC की पिटिशन को डिसमिस कर दिया, जिसके अगेंस्ट ये एसएलपी में गया, एसएलपी एडमिट हुई और उसके बाद एक क्रिमिनल अपील के रूप में जो है डिस्पोज ऑफ हुई, जिसका नंबर है 581/2023। क्लियर है? चलें, अब लर्नेड जो काउंसिल थे अपीलांट के, उनका सबमिशन क्या है कि जो अपीलांट है इसका एक एग्रीमेंट टू परचेज हुआ रिगार्डिंग अ प्लॉट 27 मई 2013 को विथ मलकीत कौर। क्लियर है? अब मलकीत कौर कौन है? ये वाइफ है सुरेंद्र सिंह की और रेसिडेंट है कंसर्न डिस्ट्रिक्ट लुधियाना की, जो कि पंजाब में है। और इसके बेसिस पर इसने फर्दर एग्रीमेंट टू सेल कर दिया सरबजीत कौर वाइफ ऑफ दर्शन सिंह को, जो कि यहाँ पर रेस्पोंडेंट नंबर 2 है, और ये हुआ 18/11/13 को। तो प्लॉट ओरिजिनली बिलोंग करता है मलकीत कौर को, जो इसने परचेस किया और ऑलरेडी परचेस किया हुआ प्लॉट जो कि by the way of agreement है, इसने फर्दर जो है सेल कर दिया। अब यहाँ पर मेरी बात समझें आप कि जो ये अपीलांट है और जो ये मलकीत कौर है, इसके बीच में केवल एग्रीमेंट टू परचेज है, कोई सेल डीड नहीं है, और इस एग्रीमेंट के बेसिस पर इसने आगे एग्रीमेंट टू सेल कर दिया। क्लियर हो गया? और इसके बाद एक डेट फिक्स हुई कि भाई 25/6/14 को आपको आना है और सेल डीड करवानी है। और यहाँ पर जो ये एग्रीमेंट टू सेल था उसमें जो अपीलांट थी इसने स्पेसिफिक कर दिया कि she was not the owner of the property. ये सबसे इंपॉर्टेंट बात है, यहाँ पर आप लोग गलती करते हो। जब भी इस तरह के एग्रीमेंट आप करते हो ना तो उसमें लिख दिया करो कि I am not the owner, मैंने ये प्रॉपर्टी जो है by the way of agreement जो है ऑक्यूपाई की है, स्टिल मैं ऑनर बनने वाली हूँ या बनने वाला हूँ। तो ये इंडिकेट करता है कि ट्रांजेक्शन के इंसेप्शन में आपने कोई फैक्ट नहीं छुपाया and you are not dishonest. Clear है? और अपीलांट ने जो है 5 लाख प्राप्त किए, जिसको उसने नाम दिया अर्नेस्ट मनी, अग्रिम राशि। ये जो डेट फिक्स थी सेल डेट के लिए 25/6/14, इसको जो है आगे बढ़ाया गया 24/12/14 तक, और एक एडिशनल अमाउंट था 75,000 रुपये का, ये भी जो है उस समय प्रोवाइड किया गया कंसेंट अपीलांट को। और उसके बाद जो है कंप्लेंट फाइल हुई बाय मिस्टर दर्शन सिंह। ये कौन है? जो कंसेंट लेडी है उसका पति, जो मैंने ऊपर देखा, और इसने कंप्लेंट दी है 30/9/15 को। डेट काफ़ी इंपॉर्टेंट है, इसको भी आप नोट कर लो। और इसने रेफरेंस दिया एलिज्ड एग्रीमेंट टू सेल को, बट ये जो कंप्लेंट थी ये थी अगेंस्ट प्रॉपर्टी डीलर या जो मिडिल मैन थे मनमोहन सिंह सन ऑफ प्रकाश सिंह और रणजीत सिंह सन ऑफ पाल सिंह। और इस अफोरसेड कंप्लेंट में रेफरेंस जो है दिए गए अदर टू ट्रांजेक्शन्स की भी, जो कि एंटर अपॉन किए थे दर्शन सिंह ने, और प्रेयर क्या करी उसने कि 29,39,500 रुपये जो है मेरे रिकवर कराए जाएँ इन लोगों से। वो लोग कौन थे? मनमोहन सिंह और रणजीत सिंह। क्लियर हो गया? और कहीं भी हवाला जो है उन कंप्लेंट्स में अपीलांट का नहीं था। इस कंप्लेंट को जो है इन्वेस्टिगेट किया गया और 18/5/16 को पुलिस ने कहा कि ये मामला जो है सिविल डिस्प्यूट का है, इसमें पुलिस का एक्शन जो है रिक्वायर्ड नहीं है। और फिर दर्शन सिंह ने क्या करा कि इस फैक्ट को छुपाते हुए वापस एक नई कंप्लेंट करी 5/10/16 को विथ सेम एलिगेशन, और अर्लियर केस का क्या हुआ था उसको डिस्क्लोज तक नहीं करा। Referring to the earlier inquiry made, जो पहले इंक्वायरी मेड हुई थी उसी के कॉन्सिक्वेंस में इस कंप्लेंट को भी जो है दाखिल दफ्तर कर दिया गया, जिसको बोलते हैं कंसाइन टू द रिकॉर्ड, और ये हुआ तेईस एक सत्रह को। क्लियर हो गया। और उसके बाद इसे फिर से जो है नई कंप्लेंट फाइल कर दी, अब इस बार इसे इन्वॉल्व कर दिया अपीलेंट को भी, ये सबसे इंपॉर्टेंट है। और रणजीत सिंह तो था ही पिक्चर में और मनमोहन सिंह तो ऑलरेडी है ही, और जिसके बेसिस पर वर्तमान एफआईआर जो है दर्ज हो गई। अब यहाँ पर इसका आर्गूमेंट क्या था कि रिस्पॉन्डेंट नंबर टू जो है, जो क्लेम करता है to be the husband of the vendee, जो परचेजर है उसका जो हस्बैंड है, इसने जो है दो कंप्लेंट्स फाइल कर दी earlier on same set of facts, जिनको जो है दाखिल दफ्तर किया गया consign to the record room. और सबसे इंपॉर्टेंट बात यह थी कि जो मामले खारिज हुए सबका बेसिस एक ही था कि ये मामले जो है वो सिविल नेचर के हैं। फर्स्ट कंप्लेंट में कोई भी एलिगेशन अगेंस्ट अपीलेंट नहीं है और जो डिस्प्यूट था वो प्योर सिविल नेचर का पाया गया, ये सबसे इंपॉर्टेंट है। इन केस अपीलेंट ने एग्जीक्यूट नहीं भी कराया sale deed for which admittedly the last date fix was चौबीस बारह चौदह, क्लियर है। और जो कंसर्न कंप्लेनेंट है उसने अवेल्ड कर ली है alternative remedy of the specific performance of the agreement to sale, कि जो कंसर्न कंप्लेनेंट है उसकी वाइफ जो है यहाँ पर अवेल्ड कर सकती थी remedy to file the suit for the specific performance, पर उसने रेमेडी जो है अवेल्ड नहीं करी। और थर्ड कंप्लेंट जो है फाइल हुई है उसमें कोई भी ब्यौरा जो है प्रीवियस टू कंप्लेंट्स का नहीं है, और एफआईआर इन क्वेश्चन जो है ये दर्ज हुई है on the basis of complaint file by respondent number two. तो कितना ही मैनिपुलेशंस कर रहे हैं। एफआईआर जो है लगभग लगभग तीन साल बाद है after the date fix for the execution of the sale deed, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है। और ये फैक्ट भी जो है अनकॉन्ट्रोवर्टेड है। और जो कंसर्न रेस्पॉन्डेंट नंबर टू है इसने कभी भी कोई नोटिस जारी नहीं करा कंसर्न अक्यूज को कि भाई मैं जो रेमेडी जो है वो लेना चाहती हूँ या आपने इस तरह से जो है फ्रॉड किया है। और ये तीनों कंप्लेंट जो है फाइल हुई है, ये सजेस्ट करता है कि जो इनिशियल प्रेयर है वो रिटर्न ऑफ मनी के लिए है। तो जब रिटर्न ऑफ मनी के लिए प्रेयर है तो वहाँ पर चीटिंग कैसे बन जाएगा, और बाद में जो है चीटिंग के एलिगेशंस को लगाकर कंप्लेंट जो है फाइल की गई है। और जो ट्रांजेक्शन्स थे कंप्लेंट्स में जो प्रीवियस थी उसमें अलग थे, और जो वर्तमान पिटिशन है उसमें फैक्ट्स को बढ़ाकर चढ़ाकर लिखा गया है और एलिगेशंस को जो है मैनिपुलेट्स किया गया है। और यहाँ पर स्टेट का कि भाई चार्जशीट जो है फाइल हो चुकी है, इस कारण इसको क्वेश्चन ना किया जाए। कोर्ट ने जो है इस मामले को पूरा सुना। कोर्ट ने क्या लिखा अपने फैसले में, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, इसको भी आप गौर फरमाइएगा। कोर्ट ने क्या लिखा कि जो मटेरियल रिकॉर्ड पर है उससे एविडेंट है कि एग्रीमेंट टू सेल सबसे इंपॉर्टेंट है, जो कि अपीलेंट और सरबजीत कौर, दर्शन सिंह की जो वाइफ है उसके बीच में ये एग्जीक्यूट हुआ है by the appellant in favour of wife of respondent number two namely Sarabjit Kaur. और ये एग्रीमेंट जो है ये स्पेसिफिकली मेंशन करता है कि जो ये कंसर्न अपीलेंट है इसके पास प्रॉपर्टी में राइट कहाँ से आया या प्रॉपर्टी इसको कहाँ से मिली, on the basis of agreement to sale executed in her favour by Malkit Kaur. पच्चीस एग्जीक्यूट हुआ सत्ताईस मई तेरह को, और लास्ट डेट जो फिक्स थी सेल डेट के लिए वो थी पच्चीस छः चौदह, जिसको एक्सटेंड किया गया चौबीस बारह चौदह को। तो रिकॉर्ड पे कुछ भी नहीं है ये शो करने के लिए कि इसकी इंटेंशन क्रिमिनल क्या थी। अगर पार्टी के बीच सिविल डिस्प्यूट है तो उसके लिए रेमेडी सिविल में है, पर इसका मतलब ये तो नहीं है कि आप कोई पैसा रिकवर करने के लिए क्रिमिनल एक्शन जो है यूज़ करोगे।
तो कोर्ट ने कहा कि जो कंप्लेंट पहले थी उसमें भी कोई एलिगेशन चीटिंग के नहीं है, सेकंड कंप्लेंट जो थी उसमें भी कोई एलिगेशन नहीं है, और तीसरी कंप्लेंट जो है केवल और केवल मैनिपुलेट करते हुए जो है दर्ज कराई गई है, which is clearly indicating that it is a sheer abuse of process. और कोर्ट ने कहा कि अगर पैसों की रिकवरी का मामला है तो you could go to the concern district court और वहाँ पर जो है आप सिविल रेमेडी इन्वोक कर सकते हो, पर किसी भी रूप में आप क्रिमिनल एक्शन करके कोई प्रेशराइज एक्टिविटी जो है, अ, इंस्टीट्यूट नहीं कर सकते हो। तो कोर्ट ने फैक्ट्स को, सर्कमस्टेंसेस को देखते हुए स्पेसिफिक करा कि कोई ऑफेंस जो है मेड आउट नहीं हो रहा है और कोर्ट ने इस सिनेरियो में जो कंसर्न एफआईआर थी उसको क्वैश करने के ऑर्डर पारित किए। कोर्ट ने अपने फैसले में क्या लिखा, A breach of contract does not give rise to a criminal prosecution for cheating unless a fraudulent or dishonest intention is shown right at the beginning of the transaction. Clear है? अगर मियर प्रॉमिस है कि मैं सेटल करा दूंगा और उसमें फेलियर हो गया तो ये इनफ नहीं है to initiate the criminal prosecution. अगर पार्टीज के बीच सिविल डिस्प्यूट है तो पार्टीज चले जाएं बेशक सिविल कोर्ट में, पर क्रिमिनल प्रोसिक्यूशन करके वो थाने का और कोर्ट का समय जो है बर्बाद ना करें, ये कोर्ट ने स्पेसिफिक कर दिया। कोर्ट ने स्पेसिफिक ये भी करा कि the idea seems to convert a civil dispute into a criminal litigation और ये किसी भी रूप में हम कंटिन्यू नहीं कर सकते हैं। And the criminal courts are not meant to be used for setting scores और pressurise party to settle the civil dispute. Where the ingredient of the criminal offences are made out, the criminal court had to take cognizance. पर इस तरह की एफआईआर है कि जहाँ पर सिविल डिस्प्यूट है और काफ़ी लंबे टाइम बाद जो है एफआईआर है, in that scenario it is totally clear that the proceeding to continue would amount to abuse of process. तो कोर्ट ने फैक्ट्स को, सर्कमस्टेंसेस को देखते हुए एफआईआर को जो है रद्द करने के ऑर्डर किए और कोर्ट ने यह स्पेसिफिक किया कि हाई कोर्ट को भी इस मामले में इंटरफेयर करते हुए एफआईआर को क्वैश कर देना चाहिए था। तो कोर्ट ने यहाँ पर इंटरफेयर किया और अल्टीमेटली एफआईआर और all the proceeding subsequent thereto इनको जो है निरस्त करने के ऑर्डर पारित किए। तो कुल मिला के एक बात समझ में आती है कि इस तरह की अगर एफआईआर है और अब्यूज ऑफ प्रोसेस है तो अपनी आवाज़ को उठाओ। देखो ये सेटिंगबाजी करने से कुछ नहीं होगा, आप अपना एक प्रॉपर ज्ञापन तैयार करो, ज्ञापन को जो है आप सबमिट करो। ये आपको मैं बार बार कहता हूँ, आप लोग करते नहीं हो, ज्ञापन सदैव ही सबमिट करना है आपको। और इसके साथ साथ आप एक चीज़ ध्यान में रख लो कि जब भी आपके और आपके अपोजिट पार्टी के बीच सिविल डिस्प्यूट हैं, अगर वो सिविल सूट फाइल नहीं करे तो आप सिविल सूट फाइल कर दो। अगर सिविल डिस्प्यूट क्रिएट कर दिया आपने और उसके निस्तारण में समय लगने की स्थिति है तो 15/12/2022 का एक बेसिक लॉ है ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट का कि जब तक फेट तय नहीं होगा सिविल डिस्प्यूट में तब तक क्रिमिनल प्रोसिक्यूशन को जो है हम कंटिन्यू नहीं कर सकते। तो कुल मिला के आपके राइट्स हैं, अगर सिक्योर कर लोगे तो बच जाओगे, नहीं करोगे तो घूमते रह जाओगे। तो साथियों का टॉपिक आपको अच्छा लगा, इसने आपको एनलाइटन किया तो उसको लाइक और शेयर जरूर करना। मिलते हैं एक नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।